हेलो फ्रेंड्स, एंजल रसोई में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही हेल्दी और पौष्टिक सब्जी, जो सर्दियों में हम खाए तो हमारे शरीर के लिए भी बहुत ही गुणकारी है। तो आज हम मटर और गाजर की सब्जी बनाते हैं, चलिए।
मैंने गाजर लिया है, मटर सौ ग्राम, दो टमाटर और हरी मिर्च। मैंने सरसों का ऑयल लिया है, इसको मैंने गरम कर दिया है। अब मैं इसके अंदर आधी चम्मच राई, आधी चम्मच जीरा, चटकने लग जाए तो हम इसमें गाजर ऐड करेंगे। इसको हल्का सा फ्राई करना है। अब हम इसके अंदर मटर ऐड करेंगे, कड़ी पत्ता, नमक स्वाद के अनुसार। अब हम इसको ढक्कन लगा देंगे। देखिए हमारा ये दोनों सब्ज़ी हल्का सा बॉईल हो गया है। हम इसके अंदर हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, मिर्ची आप अपने हिसाब से ही डालें, आधा इंच अदरक। अब इसको दो मिनट और पकाएँगे हम। देखिए हमारे मटर और गाजर पकने लग गए हैं। अब हम इसके अंदर हरी मिर्च और टमाटर ऐड करेंगे। थोड़ा सा हींग डालना है और इसको मिक्स करके हम ढक्कन लगाएँगे। पानी जितना डालना डाल सकते हैं, आधी गिलास डाला मैंने। और इसको ढक्कन लगा के अच्छी तरह से पकाएँगे। देखिए हमारी सब्ज़ी पक गई है, बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट बनी है और ये सब्ज़ी बहुत ही हेल्दी है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो शेयर ज़रूर करना।